दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कैसे इस Slow Jet को चेंज करके हम माइलेज बढ़ा सकते हैं अपनी गाड़ी की। और ये कार्बोरेटर में लगता है, ये Slow Jet कहाँ पे लगता है और ये कितना नंबर का होता है, इसके अंदर कितना नंबर का और हमें लगाना है कितना नंबर का, वो भी हम बताएंगे इस वीडियो में। इस वीडियो को आप पूरा अच्छे तरीके से देखें, आपके समझने के लिए मैं बिल्कुल अच्छे तरीके से आपको बताऊँगा, बहुत ही बारीकी से मैं आपको समझाना चाहूँगा। ठीक है, तो सबसे पहले हमें इस कार्बोरेटर को साफ़ करना है और कार्बोरेटर साफ़ करते समय हमें कहाँ कहाँ पर हमें ध्यान देना चाहिए वो ज़रूरी चीज़ होता है। उसके बाद हम आपको बताएंगे कि ये चीज़ें हमें चेंज करना है और कितना नंबर का हमें लगाना होगा जो हम माइलेज ज़्यादा पा सके अपने बाइक पे। ये है हीरो की स्प्लेंडर प्लस या फिर HF deluxe या फिर पैशन प्रो, उस तरह की बाइकों में इस तरह की कार्बोरेटर लगती है जिसमें कि ये दो तार मिलेगी अलग से। ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको क्लीन करेंगे। क्लीन करने के साथ साथ मैं आपको इसका सारा पार्ट्स जो अंदर में लगा हुआ है उसका नाम भी आपको बताऊंगा, वो कैसे काम करता है। तो मैं एक स्क्रू की मदद से इसे खोल लेता हूँ। तो दोस्तों ये हमारी जो वीडियो है बहुत ही अच्छी टॉपिक पे रहती है, माइलेज के विषय में मैं बहुत ही बारीकी से सब लोग आप लोगों को समझाता हूँ। अब यहाँ पे जो आपको मिलेंगे ये दो पीतल जैसा, इसे हम बोलते हैं जेट, इसे हम जेट बोलते हैं। ये हो गया मेन जेट जो ये बड़ा जेट होता है, और ये हो गया Slow Jet. हम इसी Slow Jet को चेंज करेंगे, इसी जेट को हम चेंज करेंगे और हम देख लेते हैं कि ये जेट कितना नंबर का पहले से लगा हुआ है। तो गाइस यहाँ पे 35 नंबर का ये जेट लगा हुआ है, 35 लास्ट में S लिखा हुआ है, ये नंबर नहीं है, ये 35 नंबर का जेट लगा हुआ है। और हम जो इसमें लगाएंगे, हमें लगाना है 32 नंबर का जेट। ये देखिए हम इसमें 32 नंबर का जेट लगाएंगे। नंबर आपको दिखा देता हूँ अच्छे तरीके से। ठीक है, तो चलो सबसे पहले हम कार्बोरेटर को क्लीन करते हैं, उसके बाद हम आपको बताएंगे जेट लगाने से माइलेज कैसे बढ़ेगी। ठीक, माइलेज कैसे बढ़ेगी वो आपको हम बताएंगे। इसके बाद हम खोलते हैं ये RPM screw को, इसे हम बोलते हैं RPM screw. इसके ज़रिए से गाड़ी की जो चाल है वो बढ़ती है, इंजन की चाल बढ़ती घटती है। इसके ज़रिए से हम एक जगह चाल को रख सकते हैं। ये स्लाइड के ज़रिए से जुड़ा रहता है, जो स्लाइड होता है ये इसके अंदर उससे उसके साथ जुड़ा रहता है। अब खोलते हैं हम एयर स्क्रू को, इसे हम बोलते हैं एयर स्क्रू, और ये Slow Jet से जुड़ा हुआ रहता है। देखिए यहाँ पे काफ़ी कचरा भी निकला है, मिट्टी वगैरह। तो गाइस ये है एयर स्क्रू, जो कि इसके ऊपर एक रबड़ लगा हुआ है, साथ में इसके ऊपर एक स्प्रिंग भी है और अंदर में एक वाशर होगा और एक रबड़ होगा, हम उसे भी निकालते हैं।
रबड़ और जेट वाशर को निकालने के लिए आपको इस तरह की तार की ज़रूरत पड़ेगी। तो गाइस ये देख सकते हैं, इसके साथ में एक वाशर है और एक रबड़ है। ये वाशर इसके साथ इसलिए लगा हुआ होता है, लोहे का वाशर, के इस स्क्रू को घुमाते समय ये रबड़ कट ना जाए इस स्प्रिंग के मदद से। स्प्रिंग में धार होती है, यहाँ पे जो जोड़ होगा इसके वजह से ये रबड़ कट सकता है। तो वाशर हमें बहुत ही ज़रूरी है लगाना। तो ये वाशर, ये रबड़ कुछ इस तरीके से लगा हुआ रहता है। अब देखिए यहाँ पे भी डस्ट है तो इसको हमें साफ़ करना ज़रूरी है। अगर आपको माइलेज बढ़ाना है तो मैं जो कह रहा हूँ कार्बोरेटर में करने के लिए वो बिल्कुल आपको करना है। अगर इतना कर देंगे तो फिर गारंटी के साथ कहता हूँ कि माइलेज बढ़ेगी आपकी गाड़ी की। दोस्तों बहुत सारे मैकेनिक क्या करते हैं, बहुत सारे भाई क्या करते हैं, सिर्फ कार्बोरेटर को साफ़ कर दिया, जैसे तैसे साफ़ कर दिया और फिर उसको लगा दिया और फिर ट्यूनिंग कर देते हैं और कहते हैं कि जाओ माइलेज बढ़ गई। माइलेज बढ़ाने के लिए और मैं पेट्रोल सप्लाई होने के लिए ये कार्बोरेटर कैसे काम करता है, असल में हमें ये भी जानना ज़रूरी होता है। हालांकि मैंने ये जानकारी दिया है पहले भी, लेकिन एक बार फिर से हम आपको बता देते हैं कि कार्बोरेटर का जो जेड है ये किस तरीके से काम करता है, पेट्रोल सप्लाई के लिए कैसे काम करता है, सबसे पहले आपको हम बता देते हैं। यहाँ पे जो मेन जेड होता है, ये वाला जेड जो बड़ा बड़ा जेड होता है वो स्लाइड से जुड़ा हुआ रहता है। मैं आपको स्लाइड डायरेक्ट दिखा देता हूँ। ये है स्लाइड, ये है पिन, स्लाइड पिन। ये स्लाइड पिन दोस्तों कुछ इस प्रकार लगा रहता है, जैसे कि मैंने पहले भी बताया था। अगर आप मेरे नए कस्टमर हैं, नए ग्राहक हैं हमारे लिए इस चैनल में, तो फिर आपको भी ये समझना ज़रूरी है, क्योंकि इससे पहले मैंने वीडियो डाल रखा है इसके विषय में कि ये काम कैसे करता है। ठीक है, तो ये इस प्रकार जब हम एक्सीलेटर खींचते हैं तो ये जो पिन है, ये स्लाइड, ये ऊपर की ओर खिंचाता है और पेट्रोल इधर से खींचता है, पेट्रोल इधर खींचता है। जितने ज़्यादा आप खींचेंगे रेस, उतने ज़्यादा पेट्रोल की सप्लाई होगी। ठीक, ये इस प्रकार ये काम करता है। और आप देखेंगे कि यहाँ पे भी एक सुराख होगा, इसके जरिए से हवा जाता है, हवा पहुँचता है सिलेंडर की तरफ, ये हवा पहुँचता है इस नीचे कार्बोरेटर की तरफ, नीचे जो पेट्रोल जमा रहता है इसी की वजह से हवा और पेट्रोल की खिंचाव होती है। ठीक है, और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो लगा हुआ है ये Slow Jet लगा हुआ है। अब ये Slow Jet कैसे काम कर रहा है वो भी आपको बता देते हैं, तभी तो आप जानेंगे कि Slow Jet चेंज करने से माइलेज कैसे बढ़ेगी। असल में जब हम गाड़ी का एक्सीलेटर खींचते हैं तो पेट्रोल की जो सप्लाई होती है उस टाइम में इस मेन जेट के जरिए से सप्लाई होती है, इस जेट से सप्लाई होती है पेट्रोल। और जब गाड़ी खड़ी रहती है और स्टार्ट करते हैं और रेस नहीं देते हैं, बिना रेस दिए ही गाड़ी जब खड़ी स्टार्ट रहती है तो वो जो गाड़ी खड़ी रहती है स्टार्ट, वो इसकी मदद से स्टार्ट रहती है, इस Slow Jet की मदद से स्टार्ट रहती है। अब देखिए बहुत सारे भाई, जैसे हम भी बोलते हैं कि एयर स्क्रू से एयर सेट कीजिए, इस स्क्रू को इससे माइलेज बढ़ाएं, तो माइलेज इससे कैसे बढ़ता है, इसके जरिए से हम क्या करते हैं, एयर को सेट करते हैं और माइलेज बढ़ाते हैं। गाड़ी जब खड़ी रहती है हमारी गाड़ी और स्लो में गाड़ी खड़ी रहती है तो इसी के जरिए से खड़ी रहती है। जब हम रेस नहीं देंगे, रेस नहीं खींचेंगे, तो इसके ज़रिए से पेट्रोल पास होता है और हम इस एयर स्क्रू को अच्छे जगह से इसको फिट करके रखते हैं, अच्छे जगह इसको सेट करके रखते हैं। पेट्रोल की मात्रा दोनों से जाती है, लेकिन जब हम एक्सीलेटर खींचते हैं, कुछ ज़्यादा हम स्पीड बढ़ाते हैं, तो उसका पेट्रोल इस जगह से ज़्यादा पहुंचता है, इस जगह से ज़्यादा पहुंचता है। बहुत बार आप देखेंगे कि गाड़ी स्टार्ट तो हो रही है, लेकिन रेस जब देते हैं तो गाड़ी दबने लगता है, गाड़ी दबने लगता है, झटके लेने लगता है, रेस नहीं बनता है, या फिर पानी आ गया गाड़ी, इस तरह इस कार्बोरेटर में पानी आ गया, ठीक है, कार्बोरेटर में पानी आ गया और जब हम रेस दे रहे हैं तो गाड़ी स्टार्ट तो होता है लेकिन बहुत ही दबने लगता है, धुकधुकाने लगता है, पूरा दबने लगता है गाड़ी। तो ऐसा क्यों होता है जानते हैं? ये जो छोटा वाला जो जेट होता है इसके अंदर पानी चला गया, फिर कचरा चला गया, इसके सुराख में अगर पानी वगैरह चला जाता है, बहुत ही बारीक सुराख होता है इसके अंदर, बहुत ही छोटा सा सुराख होता है। अगर इसके अंदर पानी या फिर कचरा चला गया, सुराख बंद हो गया, तो इसके ज़रिए से पेट्रोल की सप्लाई नहीं हो पाती है, एयर नहीं पहुंच पाता है और गाड़ी स्टार्ट नहीं रहती है और गाड़ी बंद हो जाती है, है ना। तो इसे बदलने से माइलेज कैसे बढ़ेगी आपको बिल्कुल अच्छे तरीके से आपको समझाने जा रहा हूँ। जैसा कितना चीज़ मैंने आपको बताया, ये भी आप समझ पा रहे हैं कि मैं क्या क्या बोल रहा हूँ। चलो मैं इससे पहले कार्बोरेटर को सफाई करता हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। कार्बोरेटर साफ़ करने के लिए आपको इस तरीके से पेट्रोल लेना है, एक कुप्पी में पेट्रोल लेना है और आपको सबसे पहले जो हमें पेट्रोल देना है इस तरीके से पेट्रोल देना है। ये दोनों सुराख में, दोनों सुराख में हम पेट्रोल डालेंगे और यहाँ पे भी इस दोनों सुराख में भी हम पेट्रोल डालेंगे। ये इस तरीके से हमें पेट्रोल डालना है, पूरे में पेट्रोल डालना है। ये वीडियो लंबी हो सकती है, लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं ये लास्ट वीडियो होगी और दोबारा हम इस तरह का वीडियो नहीं बनाएंगे, ठीक है। बार बार हमें यही चीज़ें बनाना पड़ता है, तो इससे जो हमारे पुराने कस्टमर हैं, जो हमारे वीडियो देखने वाले सब्सक्राइबर हैं, उन्हें बुरा लगता है कि एक ही चीज़ बार बार कासिम भाई बना रहे हैं। इस तरीके से हमने हर जगह पेट्रोल डाल दिया और एक दातुन ब्रश लेना है आपको, इसके ज़रिए से हमें अंदर इस तरीके से साफ़ करना है। हम इसे इसलिए साफ़ करेंगे कि कल अगर यहाँ से पेट्रोल पास होगा तो इसके ऊपर जो कचरा डस्ट होगा वो सिलेंडर हेड तक नहीं जाएगी, ठीक है। ये भी साफ़ रखना ज़रूरी है। इस तरीके से हमें वॉश करना है और यहाँ भी देना है इस तरीके से। इस सुराख में भी आपको एयर मारना है, बहुत ही ज़रूरी है ये चीज़ है। इस पार्ट को आपको क्लियर करना ज़रूरी है। ये दोनों सुराख से हवा मारना है, इसमें मारना है, जितने भी सुराख है हवा मारना ज़रूरी है। ये जितना क्लियर होगा उतना ज़्यादा हमारी गाड़ी अच्छी चलेगी, माइलेज भी बढ़ेगी। दोस्तों भरोसा रखें, आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है कि कासिम भाई दूसरा कुछ चीज़ बता रहे हैं। हम आपको वही बताएंगे जो मुझे बताना चाहिए, जो चीज़ मैंने दिया है थंबनेल में वही चीज़ें आपको बताएंगे, ठीक है। लेकिन ये सब चीज़ें ज़रूरी होता है साथ में बताना। आपको वही बताएंगे जेट के बारे में, जेट चेंज करने से माइलेज कैसे बढ़ेगी। तो आगे वीडियो देखते हैं, सब्र रखें, धीरज रखें। ये तार डालना है, और फिर हमें ऐसे साफ़ करना है। अंदर में जो भी मिट्टी वगैरह, जो भी डस्ट वगैरह इसमें जम गया होगा, जो भी कचरा वगैरह होगा, ये बाहर की ओर निकल जाएगी। और फिर हम इसमें भी हवा मारेंगे। तो हमारे पास जो ये गन है ये मतलब ठीक ठाक नहीं है, वो इसका भी सुराख आपको देख लेना है। तो देखिए ये भी सुराख बिल्कुल अच्छे तरीके से क्लियर दिखाई दे रहा है। साथ में हम इस पार्ट को साफ़ करेंगे, इस एयर स्क्रू को साफ़ करेंगे। हैं, ये हमारी लास्ट वीडियो है, मैं आपको बता दे रहा हूँ। अब दोबारा हम इस तरह की वीडियो नहीं बनाएंगे बार बार कार्बोरेटर के विषय में। देखिए यहाँ पे ये जो है ये बहुत ही जम गया है इसके ऊपर। तो हम क्या करेंगे, थोड़ा मिट्टी लेंगे हाथ में और मिट्टी के जरिए से हम इसको साफ़ करते हैं। ये साफ़ करना बहुत ही ज़रूरी है। मैं हर वीडियो में कहता हूँ कि इसे आप साफ़ करें। तो गाइस ये बिल्कुल अच्छे तरीके से क्लियर साफ़ हो चुका है, देख सकते हैं कहीं भी कोई कचरा डस्ट इसके ऊपर नहीं जमा हुआ है। इसको मैंने साफ़ कर दिया। अगर ये रबड़ कट गया हो, ठीक है, ये रबड़ कटा हुआ आपको लगता है तो आपको किसी भी शॉप में जाकर रबड़ लेना है, कुछ इस प्रकार लेना है आपको, और ये रबड़ आपको लगा देना है। तो फिलहाल अभी ये रबड़ बिल्कुल ठीक है, रबड़ में कोई दिक्कत नहीं है, नहीं मानना चाहिए। अगर हो सके तो जैसे आपको कार्बन नज़र आता है काला काला, तो इसके ऊपर आपको थोड़ा मिट्टी डाल के ऐसे ऐसे घिसना है इसको। ऐसे नहीं कि हम सीरियस पेपर से इसको साफ़ करेंगे, ये नहीं करना है बिल्कुल भी। सबसे पहले हम RPM screw को लगाते हैं यहाँ पर। अब हम इस एयर स्क्रू को लगाएंगे।
इसे फुल टाइट करने के बाद हमें इस तरीके से हाफ राउंड लेना है, एक, ये दो हो गया, ये तीन हो गया। इस तरीके से तीन हाफ राउंड लेना है, तीन पेचकस के जरिए से हाफ राउंड लेना है तीन बार। हमें यहीं पे माइलेज सेट करना होता है। देखिए जहाँ तक मैंने लिखा था कि इसमें से Slow Jet change करके गाड़ी की माइलेज बढ़ाएं, तो ये कैसे बढ़ेगी, चलो वो चीज़ें हम देख लेते हैं। तो पहले पेट्रोल की सप्लाई जो होती है, मैंने पहले ही बताया था, फिर से मैं आपको बता दूं क्योंकि हमारे जो चैनल जो होती है वीडियो देखने वाले, क्योंकि हर वीडियो पर नए नए कस्टमर जुड़ते हैं, हमसे हमारे सब्सक्राइबर जुड़ते हैं और उनके लिए भी ये सारी जानकारी होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि आप जानते हैं तो आपके लिए नहीं बताऊंगा, जो नए कस्टमर हैं उनको भी सीख होना चाहिए हर नई वीडियो में। तो यहाँ से देखिए ये जो दो सुराख है, इसमें एक Slow Jet के लिए सुराख है, दूसरा है मेन जेट के लिए सुराख, ठीक है। ये मेन जेट के लिए सुराख जो दिया गया है ये इससे जुड़ा हुआ है और ये वाला जो सुराख है ये इस Slow Jet से जुड़ा हुआ है। लेकिन इसके साथ क्या होता है, एक एयर स्क्रू होता है, ठीक है, ये एयर स्क्रू होता है। हम देखिए जब जिस टाइम में गाड़ी के माइलेज सेट करते हैं और इस स्क्रू को अगर हम फुल टाइट कर देते हैं तो देखना कि गाड़ी बंद हो जाएगी, है ना। जिस टाइम गाड़ी की माइलेज सेट करेंगे, इसे हम जब फुल टाइट करेंगे इस एयर स्क्रू को, तो गाड़ी बंद हो जाती है। तो पता है क्यों गाड़ी बंद होती है? क्योंकि ये जो जेट है ये स्लो के लिए काम कर रहा है। जिस टाइम की हम रेस नहीं दे रहे हैं ये उस टाइम के लिए ये काम करता है और ये जेट उसी प्रकार ये काम करता है। ये जो जेट है Slow Jet, ये स्लो के लिए ही काम कर रहा है, ना कि गाड़ी को रेस देने के लिए। और जिस टाइम इसको फुल टाइट करके गाड़ी में अगर रेस देंगे तो गाड़ी देखना रेस बनेगी, ऐसा नहीं कि रेस नहीं बनेगी। और पेट्रोल उस टाइम क्या होता है कि ज़्यादा पीने लगता है। तो ये वाला जो जेट है ये थ्रोटल की मदद से काम कर रहा है, एक्सेलेरेटर की मदद से काम कर रहा है, और ये वाला जो जेट है ये स्लो की मदद से काम कर रहा है। मैं फिर से आपको बता दूं कि जब इसे हम टाइट करते हैं तो गाड़ी हमारा बंद हो जाता है और फिर हमें रेस देना पड़ता है। रेस जब देते हैं तो गाड़ी स्टार्ट रहती है, लेकिन जैसे हम रेस छोड़ेंगे तो गाड़ी बंद हो जाएगी। ये इसलिए बंद हो जाती है कि इसका जो एयर है वो बंद हो जाता है। ये वाला Slow Jet का जो एयर है पेट्रोल पास होना चाहिए, इससे भी पेट्रोल पास होता है, ठीक है ना। इस Slow Jet से भी पेट्रोल पास होता है। ऐसा नहीं सिर्फ ये हवा के लिए दिया गया है, हवा की ज़रूरत दोनों को है, ठीक है। ये इसको ज़रूरत इसलिए पड़ता है हवा का कि गाड़ी को एक चाल में हम स्टार्ट रख सकें, गाड़ी को स्लो में रख सकें खड़ी। और ये जो हवा लेता है, ये दोनों हवा लेता है, तभी गाड़ी की पेट्रोल सप्लाई होती है। ये जो मैं बीच वाला जो सुराख है इसके ज़रिए से डायरेक्ट मेन जेट में एयर लेगा और इसके ज़रिए से डायरेक्ट ये Slow Jet लेगा। तो बस फ़र्क यही है कि ये वाला जेट से एक्सेलेरेटर की मदद से, थ्रोटल की मदद से चल रहा है डायरेक्ट, और ये वाला जो जेट है ये डायरेक्ट स्टार्टिंग के लिए ये दिया जाता है कि गाड़ी हमारी स्टार्ट रह सके। और जैसे हम इसे फुल टाइट करते हैं गाड़ी बंद हो जाती है, और फिर इसको हम जैसे लूज करने लगते हैं तो गाड़ी हमारी फिर जो है गाड़ी स्टार्ट रह जाती है। ये लूज करने के बाद गाड़ी स्टार्ट रहती है और बंद नहीं होती है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि इसका जो एयर है, इसके अंदर जो एयर पहुँचना चाहिए पेट्रोल लेने के लिए, इसका एयर बंद कर देता है। ये स्लो के लिए एयर को ब्लॉक कर देता है। टाइट करने के बाद जो गाड़ी हमारी बंद हो जाती है और जैसे इसे हम खोलने लगते हैं तो एयर इसको मिलने लगता है और पेट्रोल की सप्लाई होने लगती है इस छोटे सुराख की मदद से। यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ भी एक छोटा सा सुराख आपको दिखाई देगा, देखिए, देख रहे हैं। तो यहाँ भी एक छोटा सा सुराख है, आप ध्यान दें, अगर आपके पास कार्बोरेटर होगा तो आपको मालूम चल जाएगा। तो ये वाला सुराख है बड़ा जेट का और ये वाला सुराख है छोटा जेट का, तो आपको ये सब ध्यान देना होगा। तो अब इसको बदलने से माइलेज इस तरीके से बढ़ेगी दोस्तों कि ये सुराख अगर चलते चलते, ये सुराख चलते चलते मतलब इसके अंदर कचरा मिट्टी वगैरह भर गया, जम गया। हालांकि इसका जो सुराख है बड़ा नहीं होता है, चलते चलते सुराख बड़ा नहीं होता है कभी, ये ध्यान रखना, ठीक है ना। इसका सुराख बड़ा नहीं होगा, इसके अंदर अगर चलते चलते मान के चलो मिट्टी वगैरह जम गया, क्योंकि ये अंदर पीतल है, पीतल में कोई मिट्टी, जैसे कि मैंने उस टाइम में एयर स्क्रू को मैंने साफ़ किया, उसी तरीके से इसके अंदर भी कार्बन जम जाता है। तो हम क्या करते हैं कि इसको साफ़ करते हैं। अगर साफ़ नहीं कर रहे हैं तो इसको आप चेंज कर दें। तो चेंज करने के बाद तक इसका जो सुराख है, बिल्कुल फ्री हो जाता है। ऐसा नहीं कि सुराख मतलब पतला हो जाता है या कम हो जाता है तो फिर माइलेज बढ़ जाती है, ये सब कुछ नहीं है। जो सुराख है वही है, दोनों का सुराख में कोई ज़्यादा अंतर नहीं है, ठीक है। तो हम जैसे कि इसमें ये वाला जेट लगा रहे थे तो इसमें देखिए 4 होल है, इसमें 4 सुराख है, दो दो सुराख करके इसमें सुराख दिया हुआ है, ठीक है। हर जगह दो दो सुराख करके, और इसमें एक जगह एक सुराख है और इसमें एक जगह 2 सुराख है। तो इसका जो सुराख है ये ज़्यादा है, इसका सुराख कम है। तो हमने इसको लगाया। तो इसको लगाने का मतलब ये नहीं कि हमारी गाड़ी की माइलेज बढ़ जाएगी। इससे क्या होता है कि गाड़ी जो एयर है वो फ्री देने लगता है। जब तक कि एयर सही नहीं मिलेगी तो गाड़ी माइलेज कभी नहीं देगी। इसीलिए हम लोग कहते हैं कि कार्बोरेटर की सफाई करो। कार्बोरेटर सफाई करेंगे, जेट को सफाई करेंगे, हर सुराख फ्री करेंगे, इस दोनों के सुराख को फ्री करेंगे तो सही एयर मिलेगा और पेट्रोल की मिक्सचर सही हो पाएगी। तो इसे बदलने से गाड़ी की माइलेज कैसे बढ़ेगी मैंने आपको बता दिया। इसे बदलने से माइलेज सिर्फ ये होगा कि इससे जो एयर है वो सही पहुंच पाएगी, ना कि पेट्रोल कम पिएगा। इसके ज़रिए से ऐसा नहीं कि पेट्रोल की पासिंग कम होगा, ऐसा कुछ नहीं है। पेट्रोल के कम या ज़्यादा करने का जो क्षमता है ये इसका है, कम ज़्यादा इसके ज़रिए से हम कर सकते हैं, ना कि हम इसके ज़रिए से। अगर हमें माइलेज के विषय में ज़्यादातर काम करना है तो मेन मेन टॉपिक वाली चीज़ जो मैं आपको बता दे रहा हूँ माइलेज के लिए, इस एयर स्क्रू के अंदर जो रबड़ रहता है उस रबड़ को आपको चेक कर लेना है। साथ में अगर ये स्लाइड अगर कट गया है, ये चलते चलते बहुत बार ये घिस जाता है, अगर ये वाला पार्ट अगर घिस जाता है, स्लाइड का पिन घिस जाता है, तो इसके ज़रिए से भी माइलेज की समस्या बनेगी। तो ये स्लाइड आपको डायरेक्ट चेंज करना है। ये सब नेटको कंपनी का या ओरिजिनल किसी भी कंपनी का मिल जाता है, ये पूरा किट हर चीज़ मिल जाता है। आप चाहे तो ये सभी चीज़ें इसका चेंज कर दें और उम्मीद है कि मेरे ख्याल से ये माइलेज बढ़ेगी।
और इतना करने के बाद भी अगर दोस्तों नहीं होता तो लास्ट उपाय है कि आपको कार्बोरेटर चेंज करना चाहिए। अब ऐसा नहीं कि कार्बोरेटर मतलब नया गाड़ी में भी ऐसा समस्या आ जाएगा। नया गाड़ी में जो कभी कभी माइलेज की समस्या बनती है तो ये एयर स्क्रू के जरिए से या फिर कार्बोरेटर जाम हो गया, फिल्टर जाम होने के बाद ये जो सुराख ये ब्लॉक थोड़ा बहुत हो गया, इसके अंदर कचरा वगैरह चला गया, सही एयर नहीं मिल पा रहा है, तो उसके वजह से भी माइलेज की समस्या बनती है। तो ये समस्या नए गाड़ियों में अगर होता है तो ये सब आपको करना चाहिए, साफ़ सुथरा करना चाहिए। अगर पुराना ज़्यादा चल गया है गाड़ी आपका, पुराना ज़्यादा हो गया है, 15 साल 10 साल हो गया है, तो आपको फिर कार्बोरेटर चेंज करना चाहिए डायरेक्ट, है ना कि कुछ जुगाड़ लगाना चाहिए। ठीक है, अगर कार्बोरेटर चेंज नहीं करते हैं तो आपको ये सब चीज़ें चेंज करके देख लेना चाहिए। ठीक, क्योंकि ये देखिए ये इस तरीके से ये जुड़ा रहता है, ये इस तरीके से काम करता है। ये अगर ये घिस जाती है चलते चलते, ये भी जो जेट है ये बड़ा हो जाता है इसका होल, इसके ज़रिए से भी माइलेज की समस्या बनेगी पुराने बाइकों में। तो गाइस समझ चुके हैं कि मैं आपसे क्या कहने जा रहा हूँ और गाड़ी की जो कार्बोरेटर है कैसे काम करता है मैंने आपको ये भी बता दिया, और जेट बदलने से क्या फ़ायदा होने वाला है ये भी मैंने आपको बता दिया। इससे पहले ना मैंने बताया था कि इसका जो ये है चौक है ये कैसे काम करता है, मैंने ये भी बताया था। अब इसके बाद दोस्तों हम आपको बताएंगे कि अगर गाड़ी ओवरफ्लो होती है तो ओवरफ्लो को कैसे रोकना है। ये सब अगर ओवरफ्लो होता है, पेट्रोल रुकता नहीं है, इसके ज़रिए से पेट्रोल गिरता रहता है, तो उसको सही कैसे करना है वो भी जानकारी हम देंगे अगले वीडियो। उम्मीद है कि इस वीडियो के माध्यम से कुछ सीखने को मिला होगा। वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं हूँ कासिम ऑटो, झारखंड गोड्डा नरैनी से।